Hey guys, welcome back to the technical classes. तो आज के इस वीडियो हम यहाँ पर स्टील अलमीरा बनाने वाले हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर अलमीरा बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर एक बॉक्स बना लेता हूँ। तो ये बॉक्स बना लिया है और यहाँ पर डब्ल्यू प्रेस करके एक बार इसको ओरिजिन पर सेट कर देंगे। ओरिजिन पर सेट करने के बाद यहाँ पर हम इसकी डायमेंशंस को डिफाइन करेंगे। तो इसकी लेंथ हम रखेंगे 1.5 फिट्स। फिट्स के लिए यहाँ पर मैं इन्वर्टेड कॉमा यूज़ करूँगा, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा मैं यूज़ करूँगा फिट के लिए और डबल इन्वर्टेड कॉमा इंचेस के लिए। तो यहाँ पर इसके बाद विड्थ आ गई। विड्थ इसकी यहाँ पर हम रख देते हैं 2.5 फिट्स। तो यहाँ पर कुछ ऐसा हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर इसकी हाइट रख देंगे हम 6 फिट्स। तो 6 फीट्स इसकी हाइट रख दी हमने और यहाँ पर ये कुछ ये ऐसा हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर हम इसके सपोर्ट्स बनाएंगे, पर उसके लिए हम यहाँ पर टॉप व्यू में चले जाते हैं और यहाँ पर स्नैप ऑन करके यहाँ पर एक बार इस साइज का हम सपोर्ट बना देते हैं और यहाँ पर स्नैप ऑफ एंड ये हाइट। अब इसके डायमेंशंस को सेटअप करेंगे हम। तो वापस से हम आ जाएंगे फ्रंट व्यू में और यहाँ पर डब्ल्यू प्रेस करके इसको सबसे पहले नीचे ले लेंगे और यहाँ पर स्नैप करा देंगे एक बार। तो ये स्नैप हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर अब इसकी डायमेंशंस को डिफाइन करेंगे। तो एक्चुअली में ये जो इसकी लेंथ होती है वो इसकी विड्थ होती है वो होती है लगभग 4 इंचेस इंचेस के लिए डबल इन्वर्टेड कॉमा। तो यहाँ पर कुछ ऐसा हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर इसकी लेंथ और हाइट तो हमें सेट, लेंथ सेट नहीं करनी हमें, और हाइट भी यहाँ पर हम सेट कर देते हैं। हाइट लगभग, हाइट भी यहाँ पर होती है इसकी 5 इंचेस, इंचेस के लिए वापस से डबल सेमी कॉलन। तो यहाँ पर ये हो गई इसकी हाइट भी सेट। इसके बाद यहाँ पर फ्रंट व्यू में आकर के इसको हम ले लेते हैं स्नैप ऑफ करके यहाँ पर इसके कुछ इस जगह ले लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर इसको हम कन्वर्ट टू Editable Poly कर देंगे, कन्वर्ट टू Editable Poly, और यहाँ पर 1 प्रेस करके जो इसके जो वर्टिसेस हैं इसको हम यहाँ पर स्नैप करा देंगे। तो यहाँ पर एक कुछ ऐसा बन गया है। इसके बाद इसको थोड़ा सा और सेटअप कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर हम इस सपोर्ट को कर देते हैं convert to editable poly. Editable poly करने के बाद यहाँ पर हम वापस आ जाते हैं फ्रंट व्यू में और यहाँ पर हम प्रेस करेंगे टू, टू प्रेस करके यहाँ पर हम एजेस ऐड करेंगे इसके अंदर। तो यहाँ पर हम 3 एजेस ऐड करेंगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा हमें। इसके बाद यहाँ पर ये 3 एजेस हमने ऐड किए जो, इसको हम करेंगे यहाँ पर चैम्फर।
और फोर्थ को भी, फोर्थ और फिफ्थ इन सबको हम चैम्फर कर देते हैं। यहाँ पर हम इनको कर देते हैं राइट क्लिक करके यहाँ पर चैम्फर। तो यहाँ पर हम अमाउंट चेक कर लेते हैं और और यहाँ पर एजेस ऐड कर देते हैं इसमें। टू एजेस वो होते हैं यहाँ पर और यहाँ पर ये ठीक है टू एजेस। और इसके बाद यहाँ पर हम जो इसके अंदर वाली एज है ये वाली, इसको हम पीछे ले लेंगे थोड़ा, तो इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ये हमने पीछे ले लिया। इसके बाद यहाँ पर फोर प्रेस करके कंट्रोल ए कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर नीचे आकर के इनको जो स्मूथनेस है इसकी हटा देंगे, क्लियर ऑल कर देंगे। तो यहाँ पर ये स्मूथनेस इसकी चली जाएगी। और इसके बाद यहाँ पर हम इसको हम कर देंगे इधर कॉपी। तो कॉपी करने के लिए यहाँ पर मैं वापस आ जाता हूँ फ्रंट व्यू में और इसकी एक इंस्टेंस कॉपी बना लेता हूँ। तो ये इसकी एक इंस्टेंस कॉपी बन गई है। और इसके बाद यहाँ पर हम इस गेट को रेडी कर देते हैं। गेट को रेडी करने के लिए यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और इसको मैं यहाँ पर ये Editable Poly मैंने कन्वर्ट कर दिया है, तो आप पहले कर देना इसको Editable Poly में कन्वर्ट। इसके बाद यहाँ पर फोर प्रेस करके इसके बाद यहाँ पर हम इसके गेट्स बनाते हैं। गेट्स बनाने से पहले यहाँ पर हम इसकी एजेस हैं उनको हम यहाँ पर कन्वर्ट टू Editable Poly कर देते हैं। और उसके बाद यहाँ पर हम डाल देते हैं इस पर चैम्फर। तो चैम्फर मॉडिफायर हम डाल देते हैं इस पर। चैम्फर मॉडिफायर में हम यहाँ पर चैम्फर का अमाउंट कम ही रखेंगे। तो ये कुछ चैम्फर का अमाउंट रखा है मैंने। और इसके बाद यहाँ पर इसमें एजेस जोड़ दी यहाँ पर फाइव और यहाँ पर इसकी टेंशन को कम कर देंगे हम। तो यहाँ पर हमने इसकी एजेस को चैम्फर कर दिया। इसके बाद यहाँ पर इसको वापस से कन्वर्ट टू Editable Poly करेंगे और या फिर हम इस पर एडिट पॉली डाल सकते हैं। तो हम इस पर Editable Poly डाल देते हैं, ये एडिट पॉली। तो ये एडिट पॉली डाल दिया हमने और यहाँ पर फोर प्रेस करेंगे और इसको हम करेंगे इंसर्ट। इंसर्ट हम करेंगे यहाँ पर लगभग 1.5 इंचेस, इंचेस के लिए डबल इन्वर्टेड कोमा। तो यहाँ पर हम चेक कर लेंगे 1.5 इंचेस कितना हो रहा है। तो 1.5 इंचेस ज़्यादा हो रहा है, तो हम यहाँ पर कर देते हैं 1.25 इंचेस। तो ये ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हम अब एक अगला काम करते हैं, इसको इसको हम पार्ट में डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पर मैं टू प्रेस करके इसकी जो हॉरिजॉन्टल लाइन है इनको सेलेक्ट करके यहाँ पर इनके बीच एक एज ऐड करूँगा और इसको करूँगा मैं यहाँ पर कनेक्ट कर दूँगा। तो यहाँ पर ये एक एज कनेक्ट हो जाएगी और यहाँ पर एफ फोर प्रेस करके हम देखेंगे इसको, तो ये ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हम वापस से यहाँ पर फोर प्रेस करके इन दोनों पॉलीगन को सेट कर इंसर्ट करते हैं सेलेक्ट करके, और यहाँ पर इनको करेंगे बाय पॉलीगन और यहाँ पर इनका अमाउंट बिल्कुल कम करेंगे। यहाँ पर करेंगे हम 0.5 सेंटीमीटर्स।
ये भी ज़्यादा हो गया है, यहाँ पर इससे और कम 0.1 सेंटीमीटर, तो ये ठीक रहेगा 0.1। इसके बाद यहाँ पर हम 4 प्रेस किया हुआ है हमने और यहाँ पर इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे। शिफ्ट प्रेस कर करके इनको हम सेलेक्ट कर देंगे इनके लूप को, तो ये सेलेक्ट हो गए हैं। इसके बाद यहाँ पर इनको करेंगे हम एक्सट्रूड। एक्सट्रूड हम करेंगे पीछे की तरफ, तो यहाँ पर हम इनको पीछे की तरफ एक्सट्रूड कर देते हैं, तो ये पीछे एक्सट्रूड हो गए हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं ये इतना एक्सट्रूड हो गए हैं, ये बहुत है। इसके बाद यहाँ पर हम अगला काम करेंगे यहाँ पर इसके हैंडल को बनाने का। तो ये यहाँ पर हमारी Almirah रेडी हो चुकी है। इसके बाद हम यहाँ पर इसका हैंडल बनाते हैं। हैंडल बनाने के लिए यहाँ पर मैं आ जाऊँगा टॉप व्यू में। टॉप व्यू में आकर के यहाँ पर मैं बनाऊँगा सबसे पहले एक सिलेंडर। एक सेगमेंट्स को ऐड कर देंगे, बहुत सारे सेगमेंट्स ऐड कर देंगे जिससे कि हम यहाँ पर इसको बेंड करें तब दिक्कत ना आए। तो यहाँ पर लेफ्ट व्यू में जाऊँगा मैं और यहाँ पर इसके पाइवोट को हमें सबसे पहले इसको सेंटर में लेना पड़ेगा। तो इसकी हाइट थोड़ी सी कम कर देते हैं हम, हाइट ये ठीक रहेगी, इससे थोड़ी सी और कम होगी तो और अच्छा रहेगा। और यहाँ पर इसकी रेडियस भी थोड़ी सी कम रहेगी तो सही रहेगा, तो ये ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हम इसको हम करते हैं बेंड। तो यहाँ मैं लगूंगा बेंड मॉडिफायर। तो बेंड मॉडिफायर लगाने के बाद यहाँ पर हम एक्सिस ढूंढ लेंगे इसका, और इसके बाद यहाँ पर एंगल 45 डाल देते हैं और यहाँ पर इसका एक्सिस चेंज कर देंगे। और यहाँ पर हमें एक चीज़, बेंड को हम डिलीट कर देते हैं एक बार। और यहाँ पर हमें एक चीज़ ध्यान रखनी है, इसका हमें पहले पाइवोट चेंज करना होगा। तो इसका पाइवोट को हम सेंटर में ले लेते हैं, affect pivot only and centre to object, तो ये सेंटर में आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर हम इसमें और मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। इसकी हाइट मैं देख रहा हूँ थोड़ी सी बढ़ा देता हूँ, बढ़ा दिए। वापस से हम इसका affect pivot only align to object, centre to object, और इसके बाद यहाँ पर हम वा, अब वापस से अब लगाएंगे इस पर बेंड मॉडिफायर। तो बेंड मॉडिफायर लगाने के बाद यहाँ पर हम इसके एंगल को करते हैं 45, तो 45 भी कुछ ऐसा हुआ। और यहाँ पर हम इसकी डायरेक्शन करते हैं 45, तो 45 ये इधर आइए, तो डायरेक्शन हम करते हैं माइनस नाइन्टी, तो ये अब सही आ गया है। और यहाँ पर हम जाएंगे लेफ्ट, लेफ्ट व्यू में और यहाँ पर इसको सेट करेंगे। अब इसके जो लिमिट्स है हमें चेंज करने होंगे। तो यहाँ पर अपर लिमिट तो मैं डाल देता हूँ 50 और लोअर लिमिट डाल देता हूँ माइनस फिफ्टी।
यहाँ पर इसके बाद हम इसकी एक कॉपी बना लेते हैं। तो यहाँ पर हम शिफ्ट प्रेस करके इसकी कॉपी बना लेंगे। तो इसकी कॉपी बन गई है यहाँ पर और इसको हम यहाँ पर सेट कर देंगे। तो यहाँ पर ये हमारी Almirah बन चुकी है और यहाँ पर इसके बाद हम इसको एक बार ऐसे ही कलर लगा देते हैं। अगली वीडियो में हम इसके टेक्सचरिंग वगैरह करेंगे। तो यहाँ पर हम इस पर एक बार ये कलर लगा देते हैं। इसके बाद तो अगली वीडियो में हम यहाँ पर इस पर इस पर टेक्सचरिंग करने वाले हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो आप हमें अपलोड कर सकते हैं, हमारा चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।